Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Pragati. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि karva chauth की पूजा की थाली को हम किस तरह से decorate कर सकते हैं। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। डेकोरेशन के लिए जो हमें मटेरियल चाहिए ये है एक कपड़ा ग्रीन कलर का, ये लेस ग्रीन कलर की और ये गोल्डन कलर की लेस है। आप चाहें तो किसी और कलर की लेस ले सकते हैं, ग्रीन कलर की जगह रेड कलर की या रेड कलर का कपड़ा। और मेरे पास ये कुछ कलरफुल फ्लावर हैं और कुछ गोल्डन कलर के फ्लावर हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर थाली को decorate करेंगे। इसके बेस को कवर करने के लिए मैंने यहाँ पर एक ग्रीन कलर का कपड़ा लिया है। आप चाहें तो रेड कलर का कपड़ा भी ले सकते हैं, येलो कलर का, जो जिस कलर का आपको ये थाली को decorate करना हो उस कलर के कपड़े को आप ले सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, जो कपड़ा आप लेंगे उसको सर्कल शेप में कट करके बस थाली के नीचे के बेस को कवर करना है। मेरा ये कपड़ा थोड़ा छोटे साइज़ में था इसलिए मुझे इसे पीसेस में कट करना पड़ा। अगर आपके पास बड़ा कपड़ा है तो एक ही सर्कल में आपकी ये थाली कवर हो जाएगी। थाली की साइड की किनारी को कवर करने के लिए मैंने यहाँ पर ये ग्रीन कलर की लेस का यूज़ करा है। इसको हम ग्लू गन की हेल्प से पूरी थाली को इस तरीके से कवर कर लेंगे। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए थाली के किनारे को हम अच्छे से इस तरीके से कवर कर देंगे। और जो ऊपर एक्स्ट्रा फैब्रिक यानी कि एक्स्ट्रा लेस थोड़ी निकल रही है, क्योंकि लेस की चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा है, तो इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो देखिए जो ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा लेस निकल रही है इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और ग्लू गन की हेल्प से इसको चिपका लेंगे, जिससे कि थाली की एक परफेक्ट फिनिश हमको मिल जाए। अगर आपकी लेस की चौड़ाई थाली के अकॉर्डिंग ही है तो आपको लेस को ऊपर से फोल्ड नहीं करना पड़ेगा। अब मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर की लेस ली है, इससे मैं जो थाली के अंदर के किनारे हैं उसको कवर कर दूँगी, जिससे कि हमें एक परफेक्ट फिनिश मिल जाएगी और वो देखने में लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा लगेगा। ये जो लेस मैंने ली है गोल्डन कलर की, ये काफ़ी सॉफ्ट फैब्रिक की है, इसलिए इसको सर्कल की शेप में चिपकाना काफ़ी इजी हो गया है। अगर आप हार्ड फैब्रिक की लेस को यूज़ करेंगे तो उसको चिपकाना थोड़ा सा टफ होगा, इसलिए आप कोशिश करें कि सॉफ्ट फैब्रिक की लेस का यूज़ करें, जिससे कि आप उसको सर्कल शेप में ईजिली चिपका पाएँ। यहाँ पर मैंने जो थाली का लुक है वो ग्रीन कलर में रखा है। अगर आप चाहें तो उसको येलो कलर, रेड कलर या फिर गोल्डन कलर का भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर हम कुछ फ्लावर्स का यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने गोल्डन कलर के फ्लावर का यूज़ किया है। मैंने यहाँ पर चार फ्लावर्स का यूज़ किया है गोल्डन कलर के। ये मैंने पिन वाले गोल्डन फ्लावर का यूज़ किया है। इसको चाहे तो मैं बाद में निकाल भी सकती हूँ ताकि थाली को रखना थोड़ा इजी हो जाए। फ्लावर को मैंने बाद में यहाँ पर चेंज किया है, जिससे कि हमारा जो जॉइंट वाला पार्ट है वो फ्लावर से कवर हो जाए। और मैंने यहाँ पर फोर फ्लावर का यूज़ किया है। आमने सामने चार फ्लावर लगाए हैं ताकि वो देखने में थोड़ा सा इक्वल लगे। आप चाहें तो फ्लावर को ग्लू गन की हेल्प से फिक्स भी कर सकते हैं।
तो चलिए आइए आप ग्लास को decorate कर लेते हैं। आप चाहें तो ग्लास की जगह पे लोटे को सेम इसी प्रोसेस में decorate कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ग्लास का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने ग्लास की साइज़ की एक ग्रीन कलर की लेस को कट करके रख लिया था और उसको हमने ग्लू गन की हेल्प से जो ग्लास का मिडल वाला पार्ट है वहाँ पर चिपका लिया है। आप चाहें तो इस ग्रीन कलर की लेस को ग्लास के ऊपर वाले पोर्शन और जो नीचे वाले पोर्शन में भी चिपका सकते हैं। दो जगह भी आप ग्रीन कलर की लेस का यूज़ कर सकते हैं। मैंने सिर्फ मिडल वाले पोर्शन में किया है। उसके बाद सेम मैं यहाँ पर वही गोल्डन कलर की लेस का यूज़ कर रही हूँ। ग्लास के साइज़ का कट करने के बाद मैं इसको भी ग्लू गन की हेल्प से इसमें चिपका लूँगी। सेम ग्लास के ऊपर के पोर्शन को कवर करने के लिए भी मैं इसी कलर की लेस का यूज़ करूँगी। आप चाहें तो ऊपर नीचे ग्रीन कलर और बीच में गोल्डन कलर की लेस का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बीच में ग्रीन कलर की लेस और ऊपर और नीचे गोल्डन कलर की लेस का यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं, क्योंकि मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है जब मैं कोई भी चीज़ decorate करने जाती हूँ, मैं काफ़ी सारा मटेरियल एक साथ रख लेती हूँ और मुझे जो ठीक लगता है उसका यूज़ करती जाती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता मैं आगे इसमें कौन सा डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। मैंने काफ़ी सारे मल्टी फ्लावर्स भी रखे थे बट मैंने उनका यूज़ नहीं किया, क्योंकि इस डेकोरेशन के अकॉर्डिंग मुझे मल्टी कलर्स के फ्लावर का यूज़ अच्छा नहीं लग रहा था। गोल्डन कलर के फ्लावर काफ़ी परफेक्ट लग रहे थे इस डेकोरेशन में, इसलिए मैंने सिर्फ गोल्डन कलर के फ्लावर का यूज़ किया है। सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए यहाँ पर हमने कटोरी को भी कवर कर लिया है साइड से और मैंने यहाँ पर भी एक गोल्डन कलर के फ्लावर को फिक्स कर दिया है। तो चलिए आइए अब हम छन्नी को decorate कर लेते हैं। सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए जो छन्नी के किनारे हैं उसको भी हम ग्रीन कलर की इसी लेस से कवर कर देंगे। सारे किनारों को अच्छे से कवर करने के बाद यहाँ पर जो जॉइंट वाला पार्ट है यहाँ पर भी हम गोल्डन कलर के फ्लावर को लगा देंगे। आप चाहें तो ये पिन निकाल कर इसको यहाँ पर ग्लू गन की हेल्प से इस फ्लावर को फिक्स भी कर सकते हैं, अच्छे से चिपका सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर चिपकाया नहीं है। जो हमने यहाँ पर ये सारी डेकोरेशन की है मुझे थोड़ी सी इनकम्प्लीट लग रही थी, तो ये गोल्डन कलर की लेस है, इसमें जो ये फ्लावर वाले पार्ट्स हैं इनको मैंने छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया है। अब बाकी की डेकोरेशन को हम इससे कंप्लीट करेंगे। आप चाहें तो फ्लावर की जगह पर स्टोन्स या फिर कुंदन का यूज़ भी कर सकते हैं, बट मैंने थोड़ा मैचिंग करने के लिए इसी कलर, इसी गोल्डन कलर की लेस के फ्लावर का यूज़ कर लिया है। तो देखिए अब हमारी ये थाली कंप्लीट हो चुकी है। जो फ्लावर के बीच में जो गैप है वहाँ पर मैंने ये जो लेस के पीसेस कट किए थे उसको चिपका दिया है। तो चलिए उसी तरीके से हम ग्लास के जो पीछे वाले पोर्शन है उसमें भी एक फ्लावर को चिपका लेते हैं। तो ये देखिए ग्लास भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब छन्नी में भी सेम उसी तरीके से थोड़े-थोड़े बीच में गैप देते हुए मैंने इन फ्लावर को पूरी छन्नी में चिपका दिया है, जिससे कि उसका ओवरऑल लुक काफ़ी अच्छा आ गया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है।
इससे पहले मैंने डेकोरेशन से रिलेटेड और भी कई वीडियो बनाए हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं आप किस टाइप के और वीडियो आप मेरे चैनल पर देखना चाहते हैं, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगी। सेम इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम कटोरी में भी इसी तरह के पीसेस को कट करके लगा लेंगे। और जो कटोरी का नीचे वाला पार्ट है जहाँ पर लेस थोड़ी एक्स्ट्रा हो रही थी, इसको हम बीच बीच में ग्लू गन की हेल्प से इसी तरीके से चिपका लेंगे, क्योंकि कटोरी के जो नीचे वाला पार्ट है ऊपर से जब हम कटोरी को रखेंगे तो वो नहीं दिखाई देगा। तो इसी तरीके से बस मैंने इसको जस्ट पेस्ट कर दिया है। नीचे वाले पार्ट को अच्छे से चिपकाने के बाद अब हम ऊपर सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए तीन फ्लावर कटोरी में लगा देंगे, एक तो फ्लावर के जस्ट पीछे और दो साइड में। और इसी तरीके से हमारी जो कटोरी की डेकोरेशन है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पर मैंने एक मिस्टेक की है, जो मैंने जो थाली का जो बेस कवर किया है जिस कपड़े से, उसको मैंने प्रेस नहीं किया, उसमें काफ़ी रिंकल्स आ रहे हैं, तो वो लुक वाइज देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है। आप थाली के बेस को जिस कपड़े से कवर करेंगे आप देख लें उसमें रिंकल्स ना हो। अगर उसमें रिंकल हैं तो उसको प्रेस करके ही यूज़ कीजिएगा, तो लुक वाइज देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आप देखिए सभी चीज़ों का फाइनल लुक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.